हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक बहुत ही quick and easy version of restaurant style aloo matar. तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। मैं हूँ वंदना, स्वागत है आपका वंदना's कुकबुक में। तो सबसे पहले हम बना लेंगे एक मसाला, जिसके लिए एक मिक्सर जार में मैंने लिया है दो मीडियम साइज़ के टमाटर, आठ से दस कलियाँ लहसुन की, एक मीडियम साइज़ का प्याज जिसे मैंने रफली चॉप कर लिया है, एक इंच टुकड़ा अदरक का, और इसके साथ में 150 ml यानी आधी कटोरी दही मैंने ली है जो कि एकदम फ्रेश है। इन सभी चीज़ों को हम मिक्सी में पीस कर एक स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। तो इसे रख देंगे साइड में। अब लेंगे एक पैन, उसमें हम गरम करेंगे थोड़ा सा वेजिटेबल ऑयल और उसमें डालेंगे हींग और थोड़ा सा ज़ीरा। तो जीरा जब स्प्लटर करने लगे उसके बाद में इसमें ऐड करेंगे आलू। तो तीन मीडियम साइज़ के आलू मैंने यहाँ पर लिए हैं जिसे मैंने बड़े पीसेस में काट लिया है। तो इसके ऊपर डालेंगे थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा हल्दी पाउडर। तो आलू को हमें फ्राई करना है दो से तीन मिनट के लिए हाई फ्लेम पे। इस तरह से जब आलू को फ्राई करके हम कोई भी सब्ज़ी बनाते हैं तो वो बहुत स्वाद बनती है। तो दो से तीन मिनट के लिए हम इसे हाई फ्लेम पर अच्छे से भून लेंगे और उसके बाद में हम इसे ढक कर पकाएँगे लो फ्लेम पे जब तक कि इसके ऊपर एक अच्छी सी ब्राउन लेयर नहीं आ जाती। तो दो से तीन मिनट लो फ्लेम पे पकाने के बाद आप देख सकते हैं ये हल्के से नीचे से चिपकने लगे हैं और अच्छे से ब्राउन हो गए हैं। ऑलमोस्ट 50 टू 60 परसेंट आलू पक चुके हैं। अब इसमें ऐड करेंगे मटर। सर्दियों का मौसम है, अच्छे मटर मार्केट में अवेलेबल हैं। तो एक कटोरी फ्रेश मटर मैंने यहाँ पर ऐड किए हैं और इसे भी हम आलू के साथ में अच्छे से चला लेंगे। हाई फ्लेम पे इन्हें भी दो से तीन मिनट के लिए आलू के साथ में पका लेंगे। इस तरीके से जब आप आलू मटर की सब्ज़ी बनाएँगे तो आप एक बार ट्राई करिएगा, ये बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो अब आलू और मटर दोनों अच्छे से चिपकने लगे हैं नीचे तले पे तो अब हम इसमें डाल देंगे वो मिक्सचर जो हमने पीस के रखा था। इस वक्त आप फ्लेम को एकदम लो कर दें क्योंकि हमने इसमें ऐड की है दही, जिसके फटने के चांसेस बढ़ जाते हैं अगर आप हाई हीट पे इसे डालेंगे। तो इसे लगातार चलाते हुए पकाएँगे जब तक कि ग्रेवी में अच्छा सा बॉईल नहीं आने लगता। सभी चीज़ों को अच्छे से एक बार मिक्स कर देंगे और जब इसमें बॉईल आने लगेगा तो इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा पानी क्योंकि अभी ये काफ़ी थिक है और हमें इसे लो फ्लेम पर पकाना है ताकि जो कच्चापन है प्याज, अदरक, लहसुन सभी का वो अच्छे से निकल जाए। तो इसे ढक कर पाँच से सात मिनट के लिए या फिर आलू के गलने तक हम इसे लो फ्लेम पे पका लेंगे। बीच बीच में इसे चेक ज़रूर कर ले ताकि सब्ज़ी नीचे तले पे चिपके नहीं। तो आलू मटर की सब्ज़ी ऑलमोस्ट हमारी रेडी है। अब इसमें डालेंगे Kashmiri red chilli powder, normal red chilli powder, थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा धनिया पाउडर और इसमें डालेंगे हरी मिर्च, जिसे मैंने स्लिट कर दिया है, और थोड़ा सा गरम मसाला। आप चाहें तो किचन किंग या फिर सब्ज़ी मसाला भी ऐड कर सकते हैं। तो बस इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसे एक मिनट के लिए पकाएँगे। तो आलू अच्छे से अब गल चुका है। आपको कितनी कंसिस्टेंसी रखनी है ये आप पर डिपेंड करता है। अगर आपको थोड़ी सी पतली ग्रेवी पसंद है तो आप इसमें थोड़ा सा गर्म पानी भी ऐड कर सकते हैं। बट रेस्टोरेंट में जो हमें सब्ज़ी मिलती है उसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी सी लटपट ही रहती है। इसमें डालें खूब सारा हरा धनिया और इसे गर्मा गर्म सर्व करें रोटी, फुल्का, चपाती, पूड़ी या फिर चावल के साथ। ये सभी के साथ में बहुत अच्छी लगती है। तो ये रेसिपी बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाती है क्योंकि इसमें हमने सभी मसालों को एक साथ पीस कर डायरेक्ट ही भुना है। अलग से प्याज, लहसुन, अदरक को भुनने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। तो रेसिपी अगर आपको पसंद आई है तो इसे लाइक करें और फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ में शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें।